हेलो एवरीवन, मेरा नाम पूजा मालविया है और मैं आपका अपने चैनल पे स्वागत करती हूँ। ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो सीटेट की तैयारी कर रहे हैं, जो HTET की तैयारी कर रहे हैं, जो बिहार में टीचिंग की वैकेंसी आई है उसकी तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि ये जो वीडियोस हैं ये NCERT बेस को मैं लेके चल रही हूँ, तो हर एग्जाम्स में NCERT तो आपको पढ़नी ही पढ़नी है। और ये वीडियो जो है मेरा आज का वो पार्ट थ्री है। दो वीडियोस मैंने इससे पहले पोस्ट किए हैं, part 1 और पार्ट 2। चैप्टर है क्लास टेंथ का लाइफ प्रोसेसेस और क्लास सेवेंथ का ही चैप्टर है न्यूट्रिशन इन प्लांट्स करके। तो ये दोनों जो चैप्टर हैं ये इस चैप्टर को कंबाइन करके क्लास टेंथ में जो है वो बहुत ज़्यादा इलेबोरेट कर दिया गया है। तो ये दोनों चैप्टर्स मैं इधर कंबाइन करके एक ही बार में पढ़ा रही हूँ। तो आपका ये बड़ा चैप्टर, ये बहुत बड़ा चैप्टर है, इसमें बहुत सारे प्रोसेसेस हैं। प्लांट्स के बारे में भी सारा कुछ आपको पढ़ना है इसमें कि प्लांट्स कैसे न्यूट्रिशन लेते हैं, प्लांट्स कैसे ट्रांसपोर्टेशन करते हैं, ह्यूमंस का भी पढ़ना है आपको इसमें कि ह्यूमंस का डाइजेशन कैसे होता है, उनका RESPIRATION कैसे होता है, एक्सक्रीशन कैसे होता है, ट्रांसपोर्टेशन कैसे होता है। तो ये चैप्टर बहुत लंबा है, साथ ही साथ लंबे होने के साथ साथ ये चैप्टर बहुत वेटेज रखता है, तो इस चैप्टर को आप बहुत ध्यान से करिएगा। अच्छा, सो आज हम पढ़ने वाले हैं respiratory system. तो respiratory system को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलेंगी, आगे भी बहुत सारे लेक्चर्स आपको मिलेंगे। साथ ही साथ आपको लेक्चर्स के साथ साथ हम लोग क्वेश्चन बैंक भी फटाफट से स्टार्ट करने वाले हैं। एक आध दिन में मैं क्वेश्चन की सीरीज़ भी आपके साथ स्टार्ट करने वाली हूँ, तो उस सीरीज़ को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। और हर सैटरडे आपकी मैराथन क्लास होगी, उस मैराथन क्लास में जितना कुछ पढ़ा होगा उसको हम फटाफट से रिवाइज़ करेंगे। तो चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब respiratory system, श्वसन तंत्र। अब देखिए श्वसन तंत्र जब जैसे ही बात आती है तो दिमाग में ये चलता है कि सांस लेना और सांस छोड़ना, क्या सिर्फ यही श्वसन तंत्र है? तो इसका ये आंसर है कि नहीं। श्वसन तंत्र में सांस ले और छोड़ तो रहे ही रहे हैं, साथ ही साथ उस लेने और छोड़ने की वजह से हमारे शरीर में कुछ ऊर्जा उत्पन्न हो रही है, कुछ चीज़ों का तोड़ हो रहा है, कुछ केमिकल सब्सटेंसेस जो बने थे उसको टूटना है और उस टूटने से क्या हुआ, कुछ क्या हो गया, एनर्जी निकली। अब मैंने क्या बोला, बहुत कंफ्यूजिंग है, चलो मैं इसको बहुत अच्छे से समझाती हूँ। देखो सबसे पहले दो टर्म्स आते हैं। पहला टर्म है क्या, respiration. First term is respiration, respiration, और दूसरा ही टर्म है इसके साथ का जोड़ीदार BREATHING। अब क्या ये दोनों चीज़ें सेम हैं? तो इसका जवाब है नहीं, दोनों चीज़ें सेम नहीं है। BREATHING में क्या होता है, हम सांस लेते हैं और सांस छोड़ते हैं, हाँ और हाँ, मतलब सांस को लेना और सांस को छोड़ना, BREATHING हो गया, हमने सांस लिया। अब RESPIRATION क्या है फिर? तो RESPIRATION है क्या, केमिकल ब्रेकडाउन ऑफ ग्लूकोज, और ग्लूकोज के केमिकल ब्रेकडाउन से क्या हो गया, बहुत सारी एनर्जी निकली। देखो ग्लूकोज का ब्रेकडाउन हुआ, टूट गया, ठीक है, और बहुत सारी क्या निकल गई, एनर्जी निकल गई। क्लियर? ये एक शॉर्ट में समझो, अभी हम डिटेल आगे पढ़ने वाले हैं कि कैसे ये होता है। तो RESPIRATION में क्या हो गया, एक केमिकल ब्रेकडाउन हो गया, और किसका, एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल का, और बन क्या गया, बहुत सारी हमको एनर्जी मिल गई, बहुत एनर्जी मिल गई, बहुत कूद पाएंगे, बहुत ज़्यादा दौड़ पाएंगे, बहुत ज़्यादा काम कर पाएंगे। और BREATHING में क्या हुआ, सांस को लेना और सांस को छोड़ना, तो ये डिफरेंस होता है। चलिए आइए अब इसको हम डिटेल में समझते हैं कि RESPIRATION में क्या होता है और BREATHING में क्या-क्या चीज़ें होती हैं। सबसे बड़ी बात, लास्ट वीडियोस में आपने देखा होगा कि मैंने एक बताया था फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण। प्रकाश संश्लेषण में क्या था, सूरज चाचा ऊपर बैठे थे, यहाँ सूरज चाचा बैठे थे, ठीक है ना। ये सूरज चाचा बैठ के क्या कर रहे थे, पत्तियों पे अपनी कृपा बरसा रहे थे। इन्होंने क्या की, अपनी कृपा बरसाई किस पे, पत्तियों के ऊपर। अब इस ये कृपा किस फॉर्म में बरसाई, इन्होंने बहुत सारी इसको लाइट दे दी, सनलाइट दे दी। क्यों दी, क्योंकि इसको पौधे को क्या करना था, अपना खाना बनाना था, ठीक है। तो खाना कैसे बना, CO2 प्लस वाटर और लाइट, और बन क्या गया, ग्लूकोज प्लस ऑक्सीजन, ठीक है ना। तो ये हमने, इंक मेरी बह गई है थोड़ी सी, तो ये हमने फोटोसिंथेसिस प्रकाश संश्लेषण में देखा था कि CO2 प्लस वाटर, मतलब जो छोटू था हमारा, ये जो छोटू है, ये छोटू CO2 जो हमने छोड़ा और पानी जो जड़ से मिला पानी, ये जड़ से मिला पानी, ठीक है। CO2 क्या हुआ, ये हमने अपनी नाज नोज से रिलीज किया, और सूरज चाचा ने क्या दी, रोशनी दी, बहुत सारी लाइट दी, और एक पिगमेंट क्या प्रेजेंट था, क्लोरोफिल। तो इससे क्या बन गया था, ग्लूकोज बन गया था और ऑक्सीजन बन गया था, ठीक है। अब RESPIRATION में क्या होगा, ये जो ग्लूकोज बना इसका क्या होगा, ब्रेकडाउन। इसका क्या होगा, ब्रेकडाउन, ठीक है ना। अब ब्रेकडाउन होगा मतलब ये ग्लूकोज का मॉलिक्यूल अब टूटेगा और टूट के क्या बनाएगा, CO2 प्लस वाटर प्लस खूब सारी एनर्जी। तो आप देख रहे हो, रिलेट कर पा रहे हो चीज़ों को। क्या था कि फोटोसिंथेसिस और RESPIRATION, अगर मैं ये बोलूं कि फोटोसिंथेसिस और RESPIRATION की रिएक्शन, तो देखो फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन कहाँ से स्टार्ट हो रही थी, छोटू से स्टार्ट हो रही थी। और छोटू क्या, छोटू क्या है, खाना बना रहा था, छोटू खाना बना रहा था ना, छोटू क्या था, CO2, CO2 क्या कर रहा था, खाना बना रहा था, तो CO2 ने खाना बना दिया ग्लूकोज। अब ये खाना जो बन गया, अब उसको टूटना भी है, ठीक है, तो टूटता है, तो ये ब्रेकडाउन होगा और ये मतलब एक बार रिएक्शन इस तरह से चल रही है और एक बार रिएक्शन इस तरह से चल रही है, मतलब फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन इधर से चल के ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जा रही है। अब ये अब ये रिएक्शन जब उल्टी चलेगी मतलब ग्लूकोज का ब्रेकडाउन हो जाएगा, वापस से CO2 और H2O में क्या वो क्या प्रोसेस हो जाएगा, वो RESPIRATION हो जाएगा। तो मतलब CO2 और फोटोसिंथेसिस की रिएक्शंस जो होती हैं वो उल्टी पुल्टी होती है, मतलब एक की अगर सीधी है तो दूसरी क्या हो जाएगी, उसकी जस्ट ऑपोजिट हो जाएगी। इतनी बात मेरे ख्याल से सबको समझ में आई होगी। चलो अब देखो इधर RESPIRATION को प्रॉपर। RESPIRATION, RESPIRATION क्या है? It is a chemical breakdown, chemical breakdown किसका chemical breakdown? Of glucose molecule, ठीक है, ऑफ ग्लूकोज मॉलिक्यूल, ठीक है। और क्या यूज कर रहा है हमने, देखो खाना खाया, खाना खा लिया, ठीक है, बहुत आसानी आसान लैंग्वेज में समझो, खाना खाया तो खाना खाने के साथ क्या नाक बंद करके बैठते हो? नहीं, अभी मैं खाना खा रहा हूँ, अभी मैं नाक बंद करके रखूंगा, मैं सांस नहीं लूंगा, ऐसा करते हैं क्या कि खाना खा रहे हैं तो नाक बंद करके रखेंगे, सांस नहीं लेनी है, तो ऐसा नहीं करते हैं ना। तो क्या करते हैं, खाना भी खा रहे हैं, खाना भी खा रहे हैं, साथ में क्या है, सांस भी ले रहे हैं, ऑक्सीजन है ना, ऑक्सीजन। तो अब खाना और सांस जब ये साथ में मिल जाएगा तब इस पे ब्रेकडाउन होगा, केमिकल ब्रेकडाउन होगा और क्या बन जाएगा, हम सांस क्या छोड़ते हैं, CO2, और खाने से हमें क्या मिल गया, खाने से हमको मिल गई एनर्जी, ठीक है ना। हम खाना खाते हैं तो हमको एनर्जी मिलती है ना, हम बहुत सारे काम कर पाते हैं, तो खाने से हमको क्या मिल गई, एनर्जी, और हमने क्या छोड़ा, ऑक्सीजन लेके CO2 release कर दिया, प्लस वाटर आ गया, ठीक है। तो ये हमारी क्या होती है, केमिकल ब्रेकडाउन होता है किसका, फूड का। और देखो chemical breakdown of glucose molecule with the help of oxygen to form CO2 with release of energy, ठीक है ना। तो फूड का जो ग्लूकोज है, ग्लूकोज का केमिकल ब्रेकडाउन हुआ और केमिकल ब्रेकडाउन होने के बाद क्या हो गया, एनर्जी का रिलीज हो गई, एनर्जी निकल गई। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं RESPIRATION। अब आपको पढ़ना है अभी मैं रिएक्शन भी लिखूंगी, रिएक्शन लिखूंगी, आपको इजीली समझ में आ जाएगा। देखो C six H twelve O six plus oxygen, ये क्या है? खाना, ठीक है। ये क्या है? सांस, ठीक, वो वाली सांस नहीं, सासू माँ वाली सांस नहीं, हाँ ये वाली सांस, ठीक। अब इसमें क्या हुआ? केमिकल ब्रेकडाउन हुआ, तो अब क्या बन जाएगा? सी ओ टू छोटू बना, प्लस क्या बनेगा? वाटर बनेगा, और प्लस बहुत सारी एनर्जी, जिसको हम बोलते हैं ATP. ATP is a source of energy. Adenosine, इसका फुल फॉर्म पूछा जाता है, एडिनोजाइन ट्राइफॉस्फेट, हिंदी में भी यही है, एडिनोजाइन ट्राइफॉस्फेट। क्लियर हुआ सबको इतना अच्छे से? अब हमको पढ़ना है इसमें, अब हमको पढ़ना है इसमें प्रकार। प्रकार किसके? RESPIRATION के प्रकार, TYPES OF RESPIRATION। तो देखो RESPIRATION के प्रकार आपने देखे होंगे, पढ़े होंगे कि RESPIRATION दो प्रकार का होता है। पहला RESPIRATION या श्वसन के प्रकार। तो श्वसन के दो प्रकार हैं, पहला एरोबिक और दूसरा एनएरोबिक, ठीक है। एरोबिक RESPIRATION और एनएरोबिक RESPIRATION। तो एरोबिक RESPIRATION में वायुवीय RESPIRATION, इसको बोलोगे वायुवीय श्वसन, ठीक है, इसको बोलोगे अवायुवीय, अवायुवीय श्वसन, ठीक है। वायु-, वायुवीय श्वसन मतलब कि ऑक्सीजन की जरूरत है, बिना ऑक्सीजन के वो प्रोसेस नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? Requirement of oxygen is must, बिना ऑक्सीजन की सप्लाई के ये प्रोसेस नहीं हो पाएगा। क्लियर? अब देखो एनारोबिक RESPIRATION में, एनारोबिक RESPIRATION में दो कंडीशंस हो जाती हैं। पहली कंडीशन, या तो ऑक्सीजन एब्सेंट है या बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं। और दूसरी कंडीशन क्या है, ऑक्सीजन क्या है, ऑक्सीजन की कमी है, है तो ऑक्सीजन पर ऑक्सीजन की कमी है। तो जब ऑक्सीजन एब्सेंट है तो ऑक्सीजन एब्सेंट किस में हो जाता है, ऑक्सीजन एब्सेंट होता है यीस्ट सेल में, ऑक्सीजन एब्सेंट हो जाएगा यीस्ट सेल में। और ऑक्सीजन की कमी किस में है, ये हमारी मसल्स में है, ठीक है। तो अभी इसको एक फ्लो चार्ट के माध्यम से आपको मैं बता रही हूँ और वो फ्लो चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको आपको देखना है और समझना है। सबसे पहली बात कि एरोबिक RESPIRATION, वायवीय श्वसन, इसमें क्या होता है, ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है। मतलब अगर ग्लूकोज का ब्रेकडाउन हो रहा है, ग्लूकोज टूट रहा है, है ना, ग्लूकोज टूट रहा है मतलब खाना टूट रहा है, तो ऑक्सीजन जब रहेगा तभी खाना टूटेगा, पहली चीज़, ठीक है। और ऑक्सीजन जब सबसे ज़्यादा एनर्जी, इसमें मैक्सिमम एनर्जी रिलीज होती है, मैक्सिमम एनर्जी मिलती है किसमें, एरोबिक RESPIRATION में, है ना। अब तुम ये देखो इसको कैसे समझ सकते हो, अगर एकदम जैसे चढ़ते हो चढ़ाई पे कहीं जाके एकदम जा रहे हो, एकदम ट्रैकिंग पे जा रहे हो, चढ़ गए, तो चढ़ने के बाद क्या होता है, हफनी आती है। तो हफनी आती है, उससे क्यों ऐसा होता है, क्योंकि ऑक्सीजन की मसल्स में क्या हो रहा है, धीरे धीरे कमी हो रही है। तो ऑक्सीजन की कमी की वजह से क्या हो रहा है, ये वाली कंडीशन एनारोबिक RESPIRATION, मतलब जितना ऑक्सीजन सेल को चाहिए था अब उतना ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है, तो ऑक्सीजन की कमी हुई मसल्स के अंदर। अब इसकी वजह से क्या हो जाता है, इसकी वजह से कभी-कभी क्रैम्प्स पड़ जाते हैं। होता है ना कि एकदम से अगर वॉकिंग करने चले गए, एकदम से एक्सरसाइज कर ली तो मसल में क्रैम्प हो जाता है। अगर डेली वो चीज़ कर रहे हो तो उतना क्रैम्प नहीं पड़ेगा, पर एकदम से कर ली तो मतलब जो सेल्स हैं उनको ये आदत ही नहीं है कि ऐसा कुछ करने वाले हो, ऑक्सीजन की इतनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट हो जाएगी तो क्या हो जाएगा, मसल्स में लैक ऑफ ऑक्सीजन हो जाएगा। लैक ऑफ ऑक्सीजन हो जाएगा मतलब कि एनारोबिक कंडीशन बन जाएगी और एनारोबिक कंडीशन की वजह से मसल्स में क्रैम्प हो जाएंगे। अब हम प्रॉपर देखते हैं कि वो क्रैम्प क्यों होते हैं, किस एसिड की वजह से होते हैं, और एरोबिक एनारोबिक में एक प्रॉपर एक जो फ्लो चार्ट है उसको आइए चलिए अब हम समझते हैं। देखो सबसे पहली चीज़ क्या है कि ग्लूकोज, ग्लूकोज। ग्लूकोज क्या है? सिक्स कार्बन कंपाउंड है, है ना। ग्लूकोज क्या है? सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ शुगर है। सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म किसकी? शुगर की ग्लूकोज है। अब ये क्या है? सिक्स कार्बन कंपाउंड। ये क्या करेगा? ये कन्वर्ट हुआ किसमें? पायरुवेट में। And this pyruvate is three carbon compound. ठीक है, तो ये स्टेप जो है, ये स्टेप जो है वो सब में कॉमन है। This is your first step. अब देखो तीन चीजें क्या क्या हो रही हैं, तीन कंडीशंस हैं and these conditions are very important to for you to learn. ये आपको याद करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक सेकेंड, देखो फर्स्ट कंडीशन क्या हो गई, ये फर्स्ट, ये सेकेंड और ये थर्ड। क्लियर? फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड। इसमें फर्स्ट कंडीशन क्या हो गई? एरोबिक, एरोबिक कंडीशन। दूसरी कंडीशन क्या हो गई? ये भी एनारोबिक है, ए एन ए रोबिक। और तीसरी कंडीशन ये भी क्या है? एनारोबिक, अवायवीय। ठीक है, अब देखो एरोबिक कंडीशन में क्या हो जाएगा, इसमें क्या है, ऑक्सीजन जो है भरपूर मात्रा में है, कोई कमी नहीं है ऑक्सीजन की। क्लियर? तो अब ये पायरुवेट किस में कन्वर्ट हो जाएगा? ये पायरुवेट हो जाएगा CO2 plus water plus energy. Clear? अब देखो एनारोबिक कंडीशन, एनारोबिक कंडीशन, ये ये देखो ये ऊपर वाली रिएक्शन जो हो रही है, मेरा मार्कर बहुत ज़्यादा लीक कर रहा है आज, बहुत ज़्यादा इंक हो गई है। देखो जो एनारोबिक, जो एरोबिक कंडीशन वाली है, ये रिएक्शन हो रही है माइटोकॉन्ड्रिया में। अभी तक ये कहाँ पे था? ये साइटोप्लाज्म में था। एक सेल है ना, एक सेल होती है, ठीक है, इसमें different different cell organelles present है, ये माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट है, है ना। ये क्या है, इसमें जो पानी तरल पदार्थ है इसको क्या बोलते हैं? साइटोप्लाज्म। ये हम लोग ने सेल में पढ़ा हुआ है, ठीक है। और भी तरह के न्यूक्लियस होता है, ठीक है, राइबोसोम्स होते हैं, गोल्गाई बॉडीज होती है। तो ये सेल का स्ट्रक्चर। और ये माइटोकॉन्ड्रिया क्या है, इसको क्या बोलते हैं? Power house of the cell. क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसमें क्या होता है, एनर्जी स्टोर्ड होती है, power house of the cell होता है, ठीक है। मैंने हट फटाक से आपको एक रिविजन करवा दिया कि एक्चुअल में माइटोकॉन्ड्रिया है क्या, अगर भूल रहे हो तो, वैसे तो याद होगा।
तो ये क्या है, देखो माइटोकॉन्ड्रिया, तो ये जो एरोबिक RESPIRATION है वो माइटोकॉन्ड्रिया में हो रही है। अब इसके साथ एनर्जी निकल रही है, इसमें एनर्जी निकलेगी 38 एटीपी। किसी किसी बुक्स में थोड़ा डिफर होता है तो उसमें कोई बात नहीं है। क्लियर। नेक्स्ट है एनारोबिक RESPIRATION। अब ये एनारोबिक RESPIRATION यीस्ट के सेल में हो रहा है, यीस्ट सेल जिसको बोलते हैं फर्मेंटेशन। क्लियर, यीस्ट सेल के अंदर हो रहा है फर्मेंटेशन। क्लियर। अब इसमें क्या बनेगा, इसमें बनेगा अल्कोहल। अल्कोहल या तो अल्कोहल लिखा होगा आपके ऑप्शन में, अल्कोहल या अल्कोहल का ही फॉर्म इथेनॉल। क्लियर, प्लस साथ ही साथ CO2 प्लस एनर्जी। अब इस वाले रिएक्शन में एनर्जी कितनी हो जाएगी, 2 एटीपी। क्लियर। लास्ट वाला जो ऑप्शन है जिसमें एनारोबिक कंडीशन ही है, अब इस एनारोबिक कंडीशन को ये हो रही है हमारी मसल्स में, मसल सेल, मसल सेल में। अब इधर क्या हो गया, तो इसको बोलते हैं, यहाँ पे बोलोगे लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन। क्लियर। अब इस लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन में देखो क्या क्या बन रहा है, तो एक प्रोडक्ट बनेगा लैक्टिक एसिड, फिर बनेगा CO2 छोटू, ठीक है, और प्लस मिल जाएगी हमको एनर्जी। क्लियर। तो ये बात देखो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक चीज़ है इसमें जाननी। वो चीज़ ये है कि जो ये ग्लूकोज था, ग्लूकोज से बना क्या, पायरुवेट। तो ग्लूकोज से जो बना पायरुवेट, तो this is the first step, first step of chemical breakdown of glucose molecule. तो ये फर्स्ट स्टेप सारी चीज़ों में, चाहे वो एरोबिक कंडीशन हो, चाहे वो एनारोबिक की फर्मेंटेशन यीस्ट वाली कंडीशन हो, चाहे वो एनारोबिक की लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन वाली कंडीशन हो, ये first step is common in all the reactions. It is very clear to you. ये आपको क्लियर हुआ कि नहीं हुआ कि ग्लूकोज से पायरुवेट बन रहा है और ये फर्स्ट स्टेप है, तो ये हर स्टेप जो, ये फर्स्ट स्टेप जो है वो कॉमन होगा इन सारे चीज़ों में। क्लियर। अब देखो, अब सेकेंड स्टेप क्या हो गया, ये हो गया हमारा सेकेंड स्टेप। अब सेकेंड स्टेप अगर फर्स्ट कंडीशन है तो ये चीज़ें बन रही हैं, मतलब ये पायरुवेट अब कन्वर्ट होगा किसमें, CO2, H2O और एनर्जी में। अब अगर इसका सेकेंड स्टेप है एनारोबिक कंडीशन जो यीस्ट सेल में हो रही है फर्मेंटेशन वाली, इसमें या तो अल्कोहल बनेगा, अल्कोहल का भी फॉर्म क्या, इथेनॉल भी बन सकता है या सिंपल अल्कोहल बन सकता है, ठीक है, CO2 प्लस एनर्जी, इसको किसी भी फॉर्म में दे सकते हैं ना, एग्जाम में अल्कोहल बन गया या इथेनॉल बन गया, तो ethanol is a form of alcohol का ही फॉर्म है। प्लस एनर्जी कितनी निकली, 2 एटीपी। नेक्स्ट अगर इसका, इसका ये भी इसका सेकेंड स्टेप है, तो ये इसका सेकेंड स्टेप में मसल्स में जो हो रहा है। अब इसी जो ये लैक्टिक एसिड बनता है, ये जो formation of lactic acid leads to cramps in muscles, इस लैक्टिक एसिड की वजह से ही मसल्स में क्रैम्प्स पड़ते हैं। तो ये आई थिंक सबको क्लियर हो गया होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में से क्वेश्चन कैसे पूछते हैं कि सबसे पहला ये जो पायरुवेट बना, ये पायरुवेट उस टर्म को बोलते हैं intermediate product, intermediate product in the chemical breakdown of glucose. Question अगर पूछा जाए कि what is the intermediate product in the chemical breakdown of glucose, your answer will be pyruvate. तो पायरुवेट क्या है? It is a intermediate product, मतलब बीच का प्रोडक्ट है, बीच का है ना, इसके और इसके बीच का एक इंटरमीडिएट है, बीच की चीज है, तो इसको क्या बोला, इंटरमीडिएट प्रोडक्ट। क्लियर हुआ? अब देखो सबसे पहली बात कि एरोबिक, ये क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि एरोबिक RESPIRATION कहाँ होता है, तो आप बोलोगे the site of aerobic respiration, मतलब एक किस जगह एरोबिक RESPIRATION होता है, तो आपका आंसर होगा माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक है, site of anaerobic respiration, anaerobic respiration में अगर कंडीशन दी हुई है ये वाली, तो आप बोलोगे यीस्ट सेल। ठीक है, और एनारोबिक RESPIRATION अगर लैक्टिक एसिड वाली कंडीशन दी हुई है तो आप बोलोगे कि मसल सेल्स। आई थिंक ये पॉइंट्स आपको क्लियर हो गए होंगे। और सबसे ज़्यादा एनर्जी का जो रिलीज होता है वो एरोबिक RESPIRATION वाली कंडीशन में, जो कि माइटोकॉन्ड्रिया में हो रही है, उसमें होता है। चलिए आइए अब जानते हैं हम BREATHING के बारे में कि BREATHING में एक्सहेलेशन और इनहेलेशन की प्रोसेस में क्या होता है। बहुत सिंपल सा है, आप जानते हैं। तो देखिए अब BREATHING, श्वासोश्वास, इसमें क्या होता है, BREATHING में इंस्पिरेशन और एक्सपायरेशन, मतलब अदर सांस को अंदर लेना और सांस को एक्सपायर करना, मतलब बाहर छोड़ना, है ना। तो निश्वसन और निह, देखो इसमें क्या है, निश्वसन और निःश्वासन, ठीक है। तो सिर्फ ये जो ये है इसका ही बीच में बिंदुओं का ही जो है वो खेल है बस इसमें। अब देखो इंस्पिरेशन मतलब अंदर लेना। अब सांस में अंदर क्या क्या लेते हैं, तो सिर्फ वातावरण में क्या क्या चीज़ें हैं, क्या सिर्फ ऑक्सीजन है, तो ऐसा आंसर है नहीं। वातावरण में बहुत सारी चीज़ें हैं, नाइट्रोजन भी है, ऑक्सीजन भी है, और भी तरह तरह के गैसेज हैं, कार्बन डाइऑक्साइड भी है। तो ऑक्सीजन के साथ साथ कार्बन डाइऑक्साइड भी हमारे शरीर के अंदर जाती है। तो आइए अब देखते हैं कितना क्या प्रेजेंट होता है। तो वातावरण में 78% नाइट्रोजन है, 21% ऑक्सीजन है, 0.03 प्रतिशत क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड है। तो ये सारी चीज़ें हमारे, और कुछ अन्य गैसेस भी हैं, तो ये सारी चीज़ें क्या है हमारे शरीर के अंदर जाती हैं। तो अब इसमें नाइट्रोजन ऐसा का ऐसा ही पूरा चला गया, ऑक्सीजन पूरा का पूरा चला गया, कार्बन डाइऑक्साइड पूरी की पूरी चली हो गई, चली गई। अब हमारा शरीर ऑक्सीजन गई अंदर, अब वो कितनी ऑक्सीजन बाहर निकालेगा, कि जो गई वो बाहर भी तो आएगी, और कितना यूज़ करेगा।
तो देखो नाइट्रोजन एज सच वापस आ जाता है क्योंकि नाइट्रोजन का कोई रोल है नहीं इस तरीके से, है ना। नाइट्रोजन पूरा का पूरा बाहर आ गया गैस फॉर्म में। ऑक्सीजन जो कि 21% थी उसका क्या करा, 4% तो यूज़ कर लिया, तो 4% जो है वो यूज़ कर लिया किसने, शरीर ने। शरीर में क्या, सेल्स ने यूज़ कर लिया। फिर से बहने लगा ये, तो 4% क्या हो गया, यूज़ कर लिया क्या, ऑक्सीजन। और बचा कितना, तो 4% कम कर दो तो सत्तर पर सत्रह परसेंट जो था वो बाहर एक्सेल आउट कर दिया, मतलब बाहर निकाल दिया। सी ओ टू कितनी थी, 0.03 ली थी, पर हमारे सेल्स ने भी तो सी ओ टू बनाई होगी, तो वो सी ओ टू बाहर निकलेगी। अब वो मतलब 0.03 मतलब लगभग लगभग समझ लो 0%, तो 0% से 4% मतलब अब सी ओ टू की बढ़ोतरी हो गई, तो सी ओ टू बढ़ के निकली तो कितनी निकली, 4% निकली, ठीक है। अब दूसरी चीज़, दूसरी बात आती है कि श्वसन अंग, हमारे जो ब्रीथिंग जो एरियाज़ हैं वो कौन-कौन से होते हैं। तो हम किससे ब्रीथ करते हैं, हम फेफड़ों से ब्रीथ करते हैं, ठीक है। ये ह्यूमंस के लिए बात हो गई, या ऐसे सारे जीव जो स्तनधारी हैं, क्लियर। अब दूसरी चीज़ क्या हो गई, ट्रैकिया। ट्रैकिया कौन-कौन यूज़ करता है, श्वास नली, जिसको श्वास नली बोलते हो। ट्रैकिया कीट, कीटभक्षी, कीट, कीट मकोड़े, ये सब क्या हो जाएंगे, ये ट्रैकिया से अपना सांस जो है वो सांस लेते हैं। नेक्स्ट आता है गिल्स। गिल्स क्या हो गए, जो पानी के जीव हो गए, फिश हो गई, ठीक। और साथ ही साथ जो फ्रॉग, फ्रॉग का टैडपोल जो होता है, जो फिश के शेप में होता है, ऐसा ऐसा हिलता हुआ, तो वो भी गिल से करता है। कुछ ऐसे जीव होते हैं जो स्किन से, त्वचा से अपना सांस लेते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये अंग हैं जो बताते हैं कि आप ब्रीथ कैसे कर रहे हैं। अब आइए बात करते हैं respiratory tract, जो कि ह्यूमंस की respiratory tract है, इसको हमको डिटेल में पढ़ना है। तो श्वसन मार्ग, कैसे सांस अंदर गई, कहाँ कहाँ गई, कैसे सेल्स तक पहुंची, ये सारी प्रक्रिया श्वसन तंत्र के अंदर आपको पढ़नी है। तो श्वसन मार्ग में हम देखते हैं, सबसे पहले देखो सांस कहाँ से लेते हैं, नाक से लेते हैं। अब क्या सिर्फ नाक से सांस लेते हैं, तो मुंह से भी तो सांस ले सकते हैं ना, तो दोनों से सांस लेते हैं। सांस अंदर आई, नाक से भी आ सकती है और मुंह से भी आ सकती है, क्लियर। तो ये अंदर गई, अंदर गई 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 गई, यहाँ पे क्या उसको मिला, ट्रैकिया, ठीक है, ट्रैकिया मिला। अब ट्रैकिया से नीचे उतरी, नीचे उतरी, नीचे उतरी, नीचे उतरी और कहाँ चली गई, दो भाग में ऐसे बढ़ गई। तो मतलब सांस यहाँ से ली हमने, सांस यहाँ से ली और ट्रैकिया से होती हुई होती हुई होती हुई और इधर बढ़ गई। अब ये क्या है, दो ऐसा स्ट्रक्चर, तो ये है लंग्स, ठीक है, फेफड़े, फेफड़े में बढ़ गई, फेफड़े में अंदर आ गई। अब देखते हैं आगे क्या प्रोसेस हो रहा है। तो मतलब ये सिंपल भाषा में अगर बोलूँ कि सांस लिया, यहाँ से पाइप होते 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 फेफड़े में गई और फेफड़े से होते होते आगे कुछ कुछ करने लगी। अब वो कुछ कुछ देखते हैं कि क्या करती है। अच्छा देखो, जब खाने वाला चैप्टर आपने डाइजेशन पढ़ा था तो उसमें देखा था कि खाना जो है मुख से खाया और मुख से खाने के बाद खाना भी तो एक नली से जा रहा था नीचे, है ना। तो उस नली को क्या बोल रहे थे, क्या बोल रहे थे उस नली को, इसोफेगस, ठीक है।
तो ऐसे यहाँ पे भी जो हवा है, जो वायु है, तो वायु भी एक नली के थ्रू जा रही है, तो उस नली को बोलते हैं ट्रैकिया और हिंदी में बोलते हैं श्वास नली, ठीक है। श्वास नली के जल्दी लिया और अंदर चली गई। अब देखो क्या हुआ, वायु अंदर आई, नासा छिद्र, ये क्या हो गया, नासा छिद्र, यहाँ से नाक में जो छिद्र है उसके थ्रू अंदर चली गई, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, इस एरिया में प्रेजेंट है, इस एरिया में प्रेजेंट है क्या, म्यूकस। म्यूकस मतलब ऐसा चिपचिपा चिपचिपा पदार्थ, आपने देखा होगा कभी, नाक देख लो, ऐसा करते हैं तो इट्स नॉर्मल। और उससे क्या है, आप देखते हैं कुछ चिपचिप चिपचिप सा ऐसा म्यूकस ऐसा ग्रीसी सा होता है। वो क्यों होता है, उसका रीज़न ये है क्योंकि जिससे कि बाहर की धूल अंदर शरीर में ना चली जाए, तो उसके लिए क्या होता है, वो धूल उस म्यूकस पे, उस चिपचिपे पदार्थ पे चिपक जाती है। तो नासा कप कपाट एक यहाँ पर का एरिया होता है, इस पर वो धूल चिपक जाती है। नेक्स्ट आता है यहाँ पे फैरिंग्स। फैरिंग्स इस एरिया को बोलते हैं, ठीक है, जहाँ पे आगे हवा और जाती है, आगे हवा एंटर करी। और उसके बाद आया लैरिंग्स। लैरिंग्स ये ये श्वास की जो यहाँ पे ऐसे हाथ लगाओ तो ऐसे कंपन होती है, ठीक है, तो स्वर तंत्र होता है लैरिंग्स। तो लैरिंग्स से होते हुए फिर आई ट्रैकिया में, ट्रैकिया जिसको बोलते हैं श्वास नली, ठीक है। अब इसके बाद देखो, ट्रैकिया के बाद ये कुछ रिंग्स सी ऐसी प्रेजेंट है, सी ऐसे सी शेप की रिंग्स ऐसे प्रेजेंट होती है, तो इसको बोलते हैं कार्टिलेजिनियस रिंग। ये रिंग्स का मेजर रोल ये होता है कि जब सांस अंदर आ रही है या जब सांस बाहर जा रही है तो उस समय कोलैप्स ना हो जाए, मतलब एक दूसरे के साथ जाके वो जो स्किन होती है बहुत झिल्ली सी होती है, पतली सी होती है, तो वो चिपक ना जाए। तो उसको चिपके ना, तो उसके लिए आपने पेन के ऊपर एक स्प्रिंग देखी होगी, है ना, तो पेन के ऊपर स्प्रिंग कैसी है, सिमिलरली ऐसे ही यहाँ पे ट्रैकिया के ऊपर रिंग्स प्रेजेंट होती हैं। उस रिंग से क्या होता है, ट्रैकिया जो है वो सिकुड़ता नहीं है, अपने पोजीशन पे मेंटेन रहता है, चाहे सांस अंदर आए चाहे सांस बाहर जाए। ऐसा नहीं होगा जब बहुत तेज हाफ के आ गए तो जो ट्रैकिया है वो चिपक जाएगा या एकदम ही फट जाएगा, बाहर गले से बाहर आ जाएगा, नहीं, वो इसलिए बच जाता है क्योंकि उसके पास प्रेजेंट क्या है, कार्टिलेजियस रिंग, ठीक है। स्प्रिंग आपने पेन के ऊपर जो स्प्रिंग देखी है उसी फॉर्म में होती है। अब देखो, अब ये जो ट्रैकिया है ये इधर बाइफर्केट हो गया, तो ये क्या हो गया, ब्रोंकाई। जब एक पाइप, एक पाइप दो पाइप में ऐसे डिवाइड हो जा रहा है, एक पाइप जब दो पाइप में ऐसे डिवाइड हो जा रहा है, ये पाइप था, जब तक ये पाइप था, ये सिंगल पाइप था, ये क्या था, ट्रैकिया। अब जैसे ही ये दो पाइप में डिवाइड हो जा रहा है, इसको क्या बोलेंगे, ब्रोंकाई, ठीक है। अब इस ब्रोंकाई से भी बहुत सारे जड़ें निकल रही हैं, बहुत सारे झाड़ निकल रहे हैं, तो उसको क्या बोलेंगे, ब्रोंकियोल्स। मतलब यहाँ तक तो ये तो हो गए ब्रोंकियाई, और यहाँ से इसके बाद फर्दर इसका बाइफर्केशन हो जा रहा है, फर्दर ये अलग अलग निकल रहे हैं, इसको क्या बोलेंगे, ब्रोंकियोल्स, ठीक है। अब कुछ ऐसा गुच्छे नुमा दिख रहा है आपको, कुछ अंगूर दिख रहे हैं लटके हुए लाल लाल रंग के, तो ये जो ग्रेप्स नुमा स्ट्रक्चर है इसको बोलते हैं एल्वियोलाई। और यही वो जगह है जहाँ पे गैसेस का आदान प्रदान होता है। यही वो जगह है जहाँ पे गैसेस का आदान प्रदान होता है, ठीक है। तो इतनी बात सबको समझ में आई कि कैसे कैसे श्वास नली के अंदर हवा आई और उस श्वास नली से हवा जो है वो आगे चली गई, ठीक है, और लैरिंग से होती हुई ट्रैकिया से ब्रोंकाई, ब्रोंक्यूल्स, एल्वियोलाई यहाँ तक पहुँच गई। अब हम इसका डिटेल स्ट्रक्चर देखते हैं किसका, एल्वियोलाई का। अभी यहाँ तक तो पहुँच गया भाई, लंग्स में, फेफड़े में तो हवा आ गई। अब इस हवा का आगे कैसे काम होगा, क्या होगा, वो काम होगा किसमें, एल्वियोलाई में। तो एल्वियोलाई ही वो जगह है जहाँ पे क्या होता है, गैसेस का आदान प्रदान, लेन देन होता है, ठीक है। देखो ये क्या स्ट्रक्चर मैंने बनाया है, ये स्ट्रक्चर बनाया है मैंने एल्वियोलाई का। ये स्ट्रक्चर किसका है, एल्वियोलाई का। तो ये हो गई हमारी एल्वियोलाई, ठीक है। गुच्छानुमा जो स्ट्रक्चर है, एक इसको मैंने, एक को मैंने क्या किया है, बड़ा कर दिया है, एक एक ग्रेप्स को उठा के बड़ा कर दिया है। अब देखो यहाँ पे क्या भरी हुई है, ऑक्सीजन, ठीक है। यहाँ पे क्या भरी हुई है, ऑक्सीजन, क्योंकि हमने सांस ली है तो हमारे पास सांस अब में ऑक्सीजन आ गई है। अब ब्लड वेसल्स, ये जो लाल रंग से मैंने दिखाया है ये क्या है, ये ब्लड वेसल्स हैं, ठीक है। This is your blood vessel, blood vessel लाल रंग से। ब्लड में क्या प्रेजेंट होता है, हीमोग्लोबिन, ठीक है ना, सबको पता है। तो ये ऑक्सीजन इसके यहाँ से आके इस झिल्ली को क्रॉस करते हुए, इस मेम्ब्रेन को क्रॉस करते हुए इस हीमोग्लोबिन में आके घुस जाएगी। देखो इधर देखो सब लोग, हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन क्या है, एक कार है, ये कार है, ये कार क्या है, हीमोग्लोबिन। ये कार आई, चलते हुए आ रही है, चलते हुए आ रही है, आ रही है, आ रही है, आ रही है, ये कार आ रही है। और ये कार जो हीमोग्लोबिन की कार है, ये आकर इसने क्या ले लिया, इसने क्या ले लिया, इसने ले लिया ऑक्सीजन, ठीक है। तो हीमोग्लोबिन और ऑक्सीजन मिलके इस कार में एकदम नाच रहे हैं, मजे कर रहे हैं, और क्या बना दिया, ऑक्सी हीमोग्लोबिन, ठीक है। तो अब ये ऑक्सी हीमोग्लोबिन ये कहाँ चला जाएगा, ये ऑक्सी हीमोग्लोबिन ये घूमता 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 सारे सेल्स में चला जाएगा। मतलब इसको अपना डेस्टिनेशन क्या है, इसका डेस्टिनेशन है सेल्स, सारी कोशिकाएं जो कि क्या है, शरीर की जितनी भी सेल्स हैं उसको वहाँ तक ये क्या करेगा, हीमोग्लोबिन जो कार है वो ऑक्सीजन पहुँचा देगी, ठीक। अब ये ऑक्सीजन के पास जो ये हीमोग्लोबिन है इसके पास ये जगह खाली हुई क्योंकि ये ऑक्सीजन सारी यूज़ कर ली सेल्स ने। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो खाली स्थान बचेगा वहाँ पे क्या आ जाएगा, वहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड आ जाएगा। तो यहाँ पे इसने सब यूटिलाइज करवा दिया। तो अब देखते हैं आगे क्या बचता है इसमें।
तो इधर जो सेल्स थी, देखो इधर जो सेल्स थी जिसने सारा का सारा ऑक्सीजन यूज़ कर लिया, अब ये कार जो हो गई वापस से खाली हो गई, है ना। ये जो हीमोग्लोबिन था इसमें कार में, इसने ऑक्सीजन तो सारी दे दी, तो अब इस सेल्स ने क्या करा, इसको CO2 छोटू को दे दिया, जा छोटू को लेके जा। तो ये हीमोग्लोबिन अब वापस आएगा, फिर से फिर से फिर से फिर से फिर से चलता हुआ वापस आएगा और कहेगा एल्वियोलाई को कि बहन तू ये CO2 को छोटू को ले जा और छोटू को वापस से साफ सुथरा नहला धुला के वापस से भेज दियो, ठीक है। तो ये क्या करेगा, ये हीमोग्लोबिन अब कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बन गया, ये कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बन गया, तो ये क्या हो जाएगा, ये वापस से एल्वियोलाई में चला जाएगा और एल्वियोलाई में CO2 को दे देगा। तो मतलब ऑक्सीजन आई ब्लड में, ऑक्सीजन आई ब्लड में और CO2 क्या हुई, ब्लड से चली गई वापस से एल्वियोलाई के अंदर। एल्वियोलाई यहाँ पे है, एल्वियोलाई से वापस CO2 ऊपर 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 करते हुए बाहर CO2 निकल गई। तो ऑक्सीजन तो अंदर आई और CO2 बाहर निकल गई। तो ये बात सबको समझ में आई कि CO2 कैसे और सेल्स से हीमोग्लोबिन के ज़रिए, हीमोग्लोबिन ही कैरियर है जो कि ऑक्सीजन को भी ले रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड को भी ले रहा है, मतलब छोटू को भी ले रहा है। तो छोटू को लेके क्या कार में बैठा के लेके आया, बोला एल्वियोलाई को बहन तू लेके जा इसको और साफ सुथरा करके वापस से मुझे ऑक्सीजन दे दे, ठीक है। अब देखो, पर ये हीमोग्लोबिन है बहुत शैतान, बहुत बदमाश है। ये इतना बदमाश है कि इसका दिमाग इधर से उधर चलता रहता है। ना इसको ऑक्सीजन पसंद है उतना, ना इसको कार्बन डाइऑक्साइड पसंद है। इसकी है मेन तो गर्लफ्रेंड है इसकी कौन, इसकी जो गर्लफ्रेंड है सीओ, इसकी हीमोग्लोबिन की, इसकी गर्लफ्रेंड है कार्बन मोनोऑक्साइड। ये इसको देख के एकदम अट्रैक्ट हो जाता है, इसका दिमाग ही फिर जाता है। अगर इसके सामने तीन चीज़ें रखेंगे, अगर इसके सामने देखो ये कौन है, ये हमारा हीमोग्लोबिन है, ठीक है, ये हीमोग्लोबिन है। ये कभी तो लेके आ रहा था ऑक्सीजन को और कभी ये ले रहा था किसको, CO2 को। ये दो चीज़ों का तो ये काम कर ही रहा था, पर इसका फेवरेट कौन है, इसका फेवरेट है कार्बन मोनोऑक्साइड। ये इससे सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट होता है। अगर धुआं है, अगर स्मोक है और आप उस स्मोक में सो जाएंगे तो क्या करेगा, जो ब्लड के सेल्स हैं, जो ब्लड में हीमोग्लोबिन प्रेजेंट है, वो ऑक्सीजन ना लेके वो उस समय क्या ले लेगा, वो उस समय अपनी गर्लफ्रेंड को चूज़ करेगा और वो गर्लफ्रेंड क्या है, वो कार्बन मोनोऑक्साइड। तो ये कार्बन मोनोऑक्साइड हीमोग्लोबिन के साथ कंबाइन करके पूरे शरीर में फैल जाएगी और उससे क्या होगा, आप बेहोश हो जाएंगे और शायद आपकी डेथ भी हो सकती है। तो ये सारा काम खेल किसका है? ये जो है नारद मुनि जो बैठे हुए हैं वो हीमोग्लोबिन है नारद मुनि। कभी तो ऑक्सीजन और CO2 के साथ खेल करते हैं, पर कभी जब इसको मिल जाती है कार्बन मोनोऑक्साइड तो ये सारा खेला जो है वो कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ करके तो आदमी का ही खेला हुए कर देते हैं। ठीक है, तो ये बात सबको क्लियर हो गई कि कैसे कैसे क्या हुआ था और ऑक्सीजन कैसे अंदर सेल्स की आई। यहाँ पे ब्लड वेसल्स प्रेजेंट थे, कहाँ पे? एल्वियोलाई के साइड में, तो उस एल्वियोलाई के साइड से क्या हो गया, जो ऑक्सीजन थी वो ब्लड वेसल में आ गई और ब्लड वेसल से ऑक्सीजन जो है वो हीमोग्लोबिन के साथ घूमती घूमती कार में बैठ के कहाँ चली गई, सारी सेल्स के पास चली गई। सेल्स के पास जो ऑक्सीजन जो सेल्स यूज़ कर चुकी हैं अब वो क्या बन जाएंगे, कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट कर देंगी। तो वो कार्बन डाइऑक्साइड वापस से कहाँ पे हीमोग्लोबिन कार में बैठ के वापस से घूमती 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 कहाँ आ गई, एल्वियोलाई में आ गई। एल्वियोलाई ने बाहर उसको फूक दिया, ठीक है, सारी सांस निकल गई। अब एक पोर्शन आता है ये डायफ्राम। डायफ्राम का क्या रोल है, तो डायफ्राम हमारे सांस लेने और सांस छोड़ने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। डायफ्राम अगर नहीं हो तो ये प्रोसेस भी नहीं हो पाएगा। देखो डायफ्राम जब हम सांस लेते हैं तो डायफ्राम नीचे की तरफ चला गया और हमारा जो चेस्ट कैविटी है वो एकदम एक्सपैंड कर जाती है, फूल जाती है। और जब सांस छोड़ते हैं तो डायफ्राम ऊपर आ जाता है और चेस्ट कैविटी जो है वो अंदर की तरफ चली जाती है। तो ये डायफ्राम बहुत मेजर रोल प्ले करता है हमारी सांस को इनहेल करने में और सांस को एक्सहेल करने में। I hope आपको ये सारे पॉइंट्स क्लियर हुए होंगे। साथ ही साथ एक और एक टर्म था उसमें आपकी बुक में लिखा हुआ कि जो टेरेस्ट्रियल एनिमल्स होते हैं वो उसमें जो rate of rate of respiration होता है वो स्लो होता है as compare to the animals that are aquatic. मतलब जो जलीय जीव है उनमें रेट ऑफ RESPIRATION जो है बहुत स्लो, बहुत फास्ट है और टेरेस्ट्रियल में बहुत ही स्लो है, मतलब as compare to aquatic animals जो जलीय जीव है वो। इसलिए ऐसा होता है क्योंकि देखो वातावरण में तो 21% ऑक्सीजन है तो हम आराम से सांस लेंगे, हमारा काम चल जाएगा, है ना। पर जल में डिजॉल्व ऑक्सीजन जो होती है वो कम होती है as compared to the oxygen that is present in the atmosphere, उससे कम होती है। इसलिए आपने देखा होगा मछली को वो कंटिन्यू अपना मुंह खोल के सांस लेती रहती है, सांस सांस तो ले नहीं पाएगी, पानी लेगी तो उसी से वो सांस के पानी डिसॉल्व ऑक्सीजन चली जाएगी उसके अंदर और वो सांस उसको मिल पाएगी गिल्स के थ्रू, ठीक है। तो ये रीज़न होता है। आई होप आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा और कुछ डाउट हुआ करे तो आप ज़रूर कमेंट करा करिए और प्लीज़ सेशन से जुड़िए, आपको ज़रूर हेल्प मिलेगी। अभी इसमें हमारा बना बचा हुआ है सर्कुलेशन, एक्सक्रीशन, इसमें बहुत सारे टॉपिक्स बचे हुए हैं तो एक एक टॉपिक करके ही मैं आपके सारे टॉपिक्स को क्लियर करूँगी। तो till then thank you so much for watching this video, thank you.